वेलो फ्रेंड्स, वेलकम वेक टो माई टूप चैनल, देखिए आज मैं आपके लिए बहुत ही ब्यूटिफुल सा स्वेटर का डिजाइन लेकर आई हूँ, यह डिजाइन मैं जेंस के लिए बना रही हूँ, इस डिजाइन को आप लेडी स्वेटर, लेडी जैकिट में आप फंदा ऐसे सिंपल में रखा हुआ है, आप चाहे तो इस पर डिजाइन भी कोई और डिजाइन बना सकते हैं, तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं, देखिए या पर मैंने एक इस फंदा रखा हुआ है, यह हमारा फर्स्ट रो है सीधी साइड, तो सबसे पहले हम चार उल्टा बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदा हमने उल्टा बनाया, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदा सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदा, चार फंदा हमने उल्टा बनाया, तीन फंदा सीधा बनाया, धागा आगे करेंगे, अब साथ फंदा हम उ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक, साथ, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदा उल्ट सीधा, एक, दो, तीन, धागा आगे करेंगे, और चार फंदा हम उल्टा बनाएंगे, एक, तो, तीन, चार, यह देखें हमारा, सिकेंड रोग है, उल्टी सैट, तो पूरी सलाई हम देखें इस तरह से, उल्टा ही फंदा बनाएंगे, उल्टी सैट से हमें उल्टा ही फंदा बनाना है, हर बार, यह हमारा थोड़ रोग है, तीसरा स्लाई सीधी सैट, तो देखें हम फिर से से म, वैसे ही बनेंगे, चार फंदा हम, सेम उसी तरह से, देखें, उल्टा बनाएंगे, धादा पीछे, तीन फंदा सीधा, धादा आगे, साथ फंदा उल्टा, धादा पीछे करके, तीन फंदा सीधा बनाएंगे, ऑल्टे से देखें, हम पूरी सलाई उल्टी बनाएंगे, हर बार, देखें हमने चार सलाई बूले पांचवा सलाई है, सीधी साइबistä, तो चार फंदा हम, उल्टा बनाएंगे चार फंदा हमने उल्टा बना लिया धागा देखिए इस तरह से पीछे करें धागा पीछे करके तीन फंदा देखिए इस तरह से हम एक, दो, तीन तीन फंदा सीधा बनाएंगे धागा आगी करेंगे चांश दिखिया यहां से बेजायन स्टार्ट होगा तो तीन फंदा बनाएंगे कि एक दो कि इन्सटीं हो दो में सीधा बनाया तीन फंदा उल्टा धागा पिछे करएंगे अब देखिये हमारा पान्दा है यह उल्टा वाला जो फंदा है उसी होल में से देखे हम नीचे को होल में से एक फंदा देखे इस तरह से सीधा बनाएंगे धाग आगे निकालेंगे फिर से धाग आगे करेंगे और एक फंदा और सीधा बनाएंगे देखे हमारा तीन फंदा हो गया हमें दो बार और इसी तर एक चार देखिए हमने चार बड़े से धागा निकाला देखिए थोड़ा से धागा हमारा धीला होगा अब सारे फंदे को हम लेफ्ट वाले स्लाइम में उतारेंगे यह जो हमारा सीधा फंदाव इसको इस तरह से हम दबा के रखेंगे हाथ से सारे फंदे को देखिए इस तरह से हम सीधा फंद बनाएंगे डबल बार लपिट लेंगे ताकि निकालने में आसानी हो अब यह जो फंदा मैं ने दबा के रखा था उसको और इसको दोनों फंदों को एक साथ हम इस तरह से फिर से सीधा फंदा बनाएंगे देखिए हमारा एक बबल डिजान बनके तयार हो चुका है अब फिर से तीन फंदा हम उल्टा बनाएंगे एक दो तीन धागा पीछे करेंगे तीन फंदा सीधा एक दो तीन धागा आगे करेंगे चार फंदा उल्टा उल्टी साइड से पूरी सलाई हम जैसे है वैसे बुनेंगे देखिए हमने छे सलाई बुन लिया है हमारा सातवा सलाई है सेवेंथ रो सीधी साइड चार फंदा फिर से हम उल्टा बनाएंगे देखिए चार फंदा उल्टा बनाने के बाद हम ये तीन फंदा हमारा जो सीधा फंदा है उसको देखिए इस तरह से दोसरे सलाई में हम ऐसे उतार लेंगे और ये तीन फंदा जो इधर का है हम उसे उल्टा बनाएंगे एक दो तीन देखिए तीन फंदा हमने उल्टा बना लिया अब ये जो तीन फंदा सीधा वाला फंदा है उसे लेप्ट वाले सलाई में हम इस तरह से उतारेंगे और धागा पीछे करेंगे तीन फंदो को हम ऐसे सिधा फंदा बनाएंगे देखिए हमें तिन-तिन फंदा फिरना है देखिए ऐसे धागा आगे करेंगे एक फंदा बीच का हम उल्टा बनाएंगे फिर से से मुशी तरह से देखिए यह जो तीन फंदा हमारा है उल्टा वाला फंदा हम दोसरे स्लाइम उतारेंगे इस तरह से और इसको पीछे एक साइड ले जाएंगे धागा पीछे करेंगे और यह जो तीन फंदा सीधा वाला फंदा है उसे हम सीधा बनाएंगे ऐसे सिधा फंदा बनाने बाद ये जो तीन फंदा है उसे हम पीछेक सैड से लेफ्ट वाले स्लाई में उतारेंगे इस तरह से धागा आगे करेंगे अब तीन फंदा इस तरह से यह उल्टा बनाएंगे जो तीन फंदा उल्टा बना लिया हम अबना चार फंदा और बाकी के सीन क कहा है एल्टी सैड सैड से पूरी स्लाई वेला यह बनाएंगे हमने 8 लाइब बुल लिया है हमारा 9 फ्रू है सीधी साइड देखिए हम 4 फंदा पांच फंदा उल्टा बनाएंगे देखिए एक दो तीन चार पांच पांच फंदा उल्टा बनाया धागा पीछे करेंगे फिर से देखिए तर puppete हम से मुझो तरह से एक बबल डेजाइन बनाएंगे पीछे साइड से सीधा पांच बनाएंगे इस थागे से थाँच फंदार रखेंगे फिर से देख हम और हम बनाएंगे सीधा फंदा, अर इस वाले फंदे को हम इस तरह से पकड़ के रखेंगे, सारे फंदे को हम लेप्ट वाले सलाइम उतारेंगे, उतारने के बाद पीछे की साइट से देखें हम फिर से सीधा फंदा बना लेंगे, देखिए अब दोनों फंदों को हम इस तरह से लेके एक फंदा बनाएंगे देखिए हमारा कितना प्यारा बबल डिजान बन चुका है धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे इस तरह से अब यहां पे देखिए अब यहां पे ध्यान दिजिएगा 2, 4, 6, 7, 7 फंदा देखिए इस तरह से करके जो हमारा होल है स 7 फंदे के बीच में से इस तरह से हम सलाई को ले जाएंगे धागा हमारा पीछे एक साइड रहेगा इस तरह से हम देखिए धागा आगे लाएंगे और उस वाले धागे को वैसे हम सीधा फंदा बनाएंगे देखिए देखिए हमारा ये इस्ट्रा फंदा बन चुका है अब तीन फंदा हम सीधा बनाएंगे एक दो दो तीन फंदा सीधा बनाएंगे बीच का एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे तीन फंदा और हम सीधा बनाएंगे एक दो तीन हमारा साथ फंदा हो चुका है ये जो हमारा एक्ष्ट्रा फंदा है देखिए इस तरह से हम सारे फंदे के उपर से इसको ऐ अब फिर से इस होल में से हम उसी तरह से से एक बबल दी जान में देखिए एक फंदा हम सीधा बनाएंगे धागा आगे करेंगे हमें चार बार इसी तरह से फंदा निकालना है तेन एक चार यह वाला फंदा मारत सीधा फंदा उसको हम इस तरह से हाल से दबा के रखेंगे सारे फंदे को लेप्ट वाले से लाइन उतार के हम एक सीधा फंदा बनाएंगे देखिए यह वाला फंदा और जो हमने एक फंदा सीधा बनाया था दोनों फंदों को एक साथ होनेंगे देखिए हमारा बबल डिगान बन चुका है फिर से देखिए इधा रहा पांच फंदा उल्टा बनाएंगे एक दो तीर चार एक पांच उल्टी साथ से पूरी सलाई हम जैसे है वैसे ही बुनेंगे देखिए हमने यहां तक दस लाई बुन लिया है अब फिर से देखिए यहां पे हम चार फंदा उल्टा बनाएंगे 11 लाई हमारा सीधी साथ तो देखिए एक दो तीन चार चार फंदा हमने सीधा बनाया अब से मुसी तरह से देखिए हम फिर से धागा पीछे करेंगे देखिए हमने तीन फंदा यहां पे जो उल्टा वाला फंदा हमारा है उसको ऐसे हम पीछे क साड ले जाएंगे एक दो दो सरे सलाई मां उतारेंगे तीन फंदा एक दो तीन और इसको हम पीछे क साड ऐसे दबा लेंगे अब यहां पे जो तीन फंदा हमारा सीधा है उसे सीधा बनाएंगे करेंगे तीन फंदा हमने सीधा बनाया यह जो हमारा फंदा है उसे हम पीछे क साड से लिफ्ट वाले स्लाई में उतारेंगे उल्टा वाला फंदा धाग आगे करेंगे तीन फंदा उल्टा तीन फंदा हमने उल्टा बनाया एक दो तीन बीच का एक फंदा हम और उल्टा बनाएंगे हमारा यहां पे चार फंदा उल्टा हो चुका है अब ये जो तीन फंदा हमारा है, सीधा वाला फंदा दूसरे सलाइ में इसको उतारेंगे, उसको आग एक साड़ ही रखेंगे, अब ये वागी के तीन फंदे हैं, उसको हम देखें इसके साथ ही उल्टा ही फंदा बनाएंगे, एड़, दो, तीन। बीच में हमारा साथ फंदा उल्टा हुआ अब तीन फंदा हमारा सीधा उसे लेट वाले से लाइए में आगे इक साइड से इस तरह से उतारेंगे अर्टीनों फंदों को ऐसे हम सीधा फंदा बनाएंगे धाग आगे करेंगे और चार फंदा उल्टा बनाएंगे देखे हमने बारस लाई बुन लिया है तेरा मास लाई है मारा सीधी साइड चार फंदा हम उल्टा बनाएंगे धाग पीछे तीन फंदा सीधा धाग आगे करेंगे तीन फंदा उल्टा बनाएंगे धाग पीछे करके यह उल्टा वाला फंदा है इसके नीचे से देखे से मुसी तरह से हम बबल डेजान बनाएंगे अर बनाएंगे सारे फंदे को हम पीछ इक सामचा करके दिछ Eph wellness को हम पीछ हम सिधा वाला फंदा और यह वले ँदों जित तरह से हम सिधा वाला बनाएंगे अ पर strict फर से तीन फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे तीन फंदा सीधा बनाएंगे धागा आगे चार फंदा उल्टा हमें इसी तरह से दस लाई और बुनना है तो चलिए हम बुन के कम्पलीट कर लेते हैं देखें डियान बनाने बाद हमने दस लाई बुन लिया है एक दो तीन चार पांच पांच का डबल हमारा दस लाई हो चुका है देखे दस सलाई हम साधा बनाने के बाद, हम से फिर से यही प्रोसेस यहां से रीपीट करेंगे, अगर वीडियो बनावगी तो बहुत ज्यादा लम्बा हो जाएगा, आप यहां से देख सकती हैं, से यहां से फिर से रीपीट करेंगे, उमीद करते हैं कि आपको यह पसंद अगर वीडियो पसंद आए तो फिलीज लाइक सेर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू